अस्सलाम वालेकुम students, hope you are doing well. Welcome to the new class. इंशाअल्लाह आज की क्लास में हम Product Hunting criteria को फुल फ्लैश डिस्कस करेंगे कि प्राइवेट लेबल का प्राइवेट लेबल प्रोडक्ट का हंटिंग criteria क्या होता है और उसको किस तरीके से टूल्स के ज़रिए इम्प्लीमेंट किया जाता है। तो चलें स्टार्ट करते हैं। तो जी आपको स्क्रीन के ऊपर Amazon प्रोडक्ट हंटिंग का criteria नज़र आ रहा होगा जो कि यूएसए मार्केट के लिए है। और जी तो अच्छा, सबसे पहले criteria क्यों हम बनाते हैं? देखें, criteria हम इसलिए बनाते हैं ताकि हम अपने आप को सेफ रख सकें। सेफ से मुराद हम ऐसी चीज़ में ना जाएं जहाँ पर हमें कल कलां को मुश्किल आता है। हम अपने क्लाइंट के बजट को देखते हुए उसके हिसाब से criteria इम्प्लीमेंट करते हैं। तो इसलिए criteria बनाया जाता है ताकि हम अपना रिस्क मिनिमाइज़ कर सकें या मिटिगेट कर सकें, कम से कम कर सकें। इसलिए ही ये criteria दिया गया है। वरना आप डायरेक्टली अगर आप एज जाके भी प्रोडक्ट सेल कर सकते हैं, उसकी नाकामी के चांस बहुत ज़्यादा होंगे। और अगर आप criteria के थ्रू अपने आप को फ़िल्टर्स लगा के, मुख्तलिफ फ़िल्टर्स के थ्रू गुजर के एक छन कर एक प्रोडक्ट आपके सामने आएगी और देन आप उसको सेल करने जाएंगे तो उसका ज़्यादा फ़ायदा होगा। तो जी criteria बेसिकली इसीलिए होता है। तो स्टार्ट करते हैं, criteria क्या है ये देखें। आ, हमारे पास criteria कहता है कि आपके एवरेज रिव्यूज़ हों जो टॉप टेन सेलर्स के, वो मिनिमम 1500 होने चाहिए। जंगल स्काउट एक्सटेंशन जब आप रन करते हैं किसी प्रोडक्ट के ऊपर, ठीक है, तो उसके अंदर जो आपके एवरेज रिव्यूज़ आने चाहिए वो बिलो 1500 होने चाहिए। इसी तरह नेक्स्ट क्या है, जब आप हीलियम टेन की एक्सटेंशन अपने प्रोडक्ट के ऊपर रन करते हैं तो उसमें जो सर्च वॉल्यूम है वो मिनिमम मिनिमम 12,000 एग्जैक्ट आना चाहिए। एग्जैक्ट जो आपका कीवर्ड है उसका search volume minimum at least 12,000 होना चाहिए। इसी तरह आपकी एवरेज सेलिंग प्राइस, आप प्रोडक्ट को सेल करने जा रहे हो और आपको पता होना चाहिए कि आपके जंगल स्काउट और हीलियम टेन में उसकी जो एवरेज सेलिंग प्राइस हो वो 15 से लेकर 40 के दरमियान तक होनी चाहिए। अच्छा, रेवेन्यू, हम रेवेन्यू क्यों देखते हैं? हम रेवेन्यू इसलिए देख रहे हैं कि हम भी कल कलां को इस प्रोडक्ट को सेल करने चाहें और जो टेन seller है, जो टेन seller है वो एटलीस्ट एट थाउजेंड एट थाउजेंड डॉलर जो है वो, क्योंकि ये यूएस का criteria है तो इसमें हम आपको बता रहे हैं कि एट थाउजेंड जो है वो आ, तक का रेवेन्यू बना रहा हो जो टेन नंबर सेलर है। ये इसलिए क्योंकि कल कला को हम अगर टॉप टेन में आते हैं और हम टेंथ पोजीशन भी पड़, आ, के ऊपर भी आ, हमें टेंथ पोजीशन भी मिलती है तो एटलीस्ट हम इतना एट थाउजेंड का रेवेन्यू कलेक्ट कर रहे हो। Amazon एज अ सेलर नहीं होना चाहिए, not more than three in the top ten. Amazon as a seller, हम जिस प्रोडक्ट को भी सेल करना चाह रहे हैं अगर उसमें Amazon as a seller top ten में थ्री से ज़्यादा हो तो उस प्रोडक्ट को हम स्किप करते हैं। रीज़न यही है क्योंकि जहाँ पर Amazon खुद एज अ सेलर बैठ जाए तो हम उसके साथ कम्पीट नहीं कर सकते, क्योंकि जो प्राइसेस में वो ऑफ़र करता है हम उस प्राइसेस में ऑफ़र नहीं कर सकते। ब्रांड डोमिनेंसी नहीं होनी चाहिए। ब्रांड डोमिनेंसी से मुराद ये है कि एक मार्केट है, वहाँ पे दस सेलर्स हैं और एक एक सेलर ने तकरीबन एक से ज़्यादा शॉप्स पर ली हुई हैं और उसमें वो सेलिंग कर रहा है, तो ज़्यादातर रेवेन्यू ऑब्वियसली उस सेलर को जाएगा, ठीक है। तो कोशिश करें कि आप जब भी प्रोडक्ट सेलेक्ट करें उसमें ब्रांड डोमिनेंसी नहीं हो, ट्रेंडी नहीं होनी चाहिए आपकी प्रोडक्ट, सर्च फ्रिक्वेंसी उसकी अबव ट्वेंटी फाइव होना चाहिए। Google trend Google trend at least आप पिछले पाँच सालों का देखा करें, ठीक है, ताकि जब भी आप प्रोडक्ट सिलेक्शन करें सिर्फ Amazon के डेटा के ऊपर रिलाई ना करें, आप गूगल के आ, जो है, क्योंकि देखें ट्रैफिक कहाँ से आ रही है, गूगल से ही डाइवर्ट होके आ रही होती है, तो हमें गूगल का ट्रेंड भी देखना चाहिए जो कि एटलीस्ट ट्वेंटी फाइव प्लस होना चाहिए। अच्छा, सीजनैलिटी, प्रोडक्ट को सीजनल नहीं होना चाहिए। सीजनल से मुराद यही है कि किसी एक पर्टिकुलर सीज़न में, जैसे अब लेदर जैकेट्स है तो वो सिर्फ सर्दी में चलेंगी, ठीक है, या किसी ओकेजनल हवाले से प्रोडक्ट हो। ओकेजनल से मुराद यही है कि वो ट्वेंटी फाइव दिसंबर यानी क्रिसमस पे लोग यूज़ कर रहे हैं, या जो है उनका ईस्टर है उसके हवाले से हैं। इस तरीके की प्रोडक्ट्स आप सेल ना करें। एवरग्रीन प्रोडक्ट हो जो कि ट्वेंटी फोर मतलब साल के बारह महीने आप उसको यूज़ कर सकें, कस्टमर उसको अवेल कर सके और आपकी सेल जारी रहे। इसी तरह वेट है, ठीक है, आपकी प्रोडक्ट का जो वेट है not more than two K G हो, क्योंकि हम एफ बी ए करने वाले हैं तो एफ बी ए में हमारी कोशिश यही होती है कि हमारी जो प्रोडक्ट हो उसका वेट डायमेंशन कम से कम हो। रीज़न क्या है कि हम चाहते हैं कि कम से कम एफ बी ए फीसिस हों हमारे ऊपर, तो आप अपनी प्रोडक्ट को टू के जी से प्लस नहीं, कोशिश करें ना हो, ठीक है। अच्छा, प्रोडक्ट की रेटिंग, अब रेटिंग की बात करें तो प्रोडक्ट की जो रेटिंग है, हम जो सिलेक्शन कर रहे हैं, जब हम जंगल स्काउट रन करते हैं, हीलियम टेन रन करते हैं, तो हमें जो प्रोडक्ट की रेटिंग हो ओवरऑल एज एन एवरेज 4.2 से अबव होनी चाहिए हमारी प्रोडक्ट की रेटिंग। इसी तरह अब लिस्टिंग लाइफ, लिस्टिंग लाइफ जो है तकरीबन टॉप टेन जो है उसमें ऐसे सेलर हो जो कि कम से कम सिक्स मंथ ओल्ड होने चाहिए। सिक्स मंथ ओल्ड इसलिए हों क्योंकि जो जो हम डेटा ले रहे हैं वो न्यू सेलर्स का ना हो, कम से कम छः मंथ पुराना सेलर होगा तो हम उसके ऊपर डिसीजन कर सकेंगे कि जी हाँ हमें ये प्रोडक्ट करनी चाहिए या नहीं करनी चाहिए। वैल्यू एडिशन क्या है जी, तो हम ऐड Low price product as a value adding up to cost USD, मतलब एक ऐसी प्रोडक्ट जो कि एक डॉलर या उससे नीचे चंद सेंट्स में कवर हो सके, ठीक है, और हम कस्टमर को एज एन गिफ्ट कह लें, ठीक है, प्रोवाइड कर सके। जैसे कि हम टूथ ब्रश ले रहे हैं तो उसके साथ टूथपेस्ट ले रहे हैं तो उसके साथ एक टूथब्रश अगर आपको फ्री मिल जाए तो आप ऑब्वियसली उसको प्रेफर करेंगे। इसी तरीके से बहुत सारी ऐसी मिसाल हैं जो चीज़ उसके साथ कम्प्लीमेंट्री हो और वो कस्टमर को अट्रैक्ट करें, हम एक ऐसी छोटी प्रोडक्ट को ऐड करते हैं ताकि दूसरे सेलर से अपने आप को मुनफरिद कर सकें, डिफ्रेंशिएट कर सकें और अपनी प्रोडक्ट को आ, उसकी सेलिंग के लिए हम उसको यूज़ करते हैं। तो ये था जी हमारा प्रोडक्ट हंटिंग का criteria प्राइवेट लेबल के लिए, यूएस मार्केट के लिए। सेम इसी तरीके का criteria है हमारा यूके मार्केट के लिए और उसमें थोड़ा सा डिफरेंसेस है, ठीक है। सर्च वॉल्यूम में थोड़ा सा डिफरेंस है, ठीक है, और रेवेन्यू में थोड़ा सा डिफरेंस है। तो आप सेम प्रोसेस है, ठीक है, आप उसको यूज़ कर सकते हैं। ओके जी, उम्मीद है आपको प्रोडक्ट हंटिंग की समझ आई होगी और जो criteria है वो किस तरीके से और किस तरीके से इम्प्लीमेंट करना है वो आपको समझ आई हो। टिल then, अल्लाह हाफिज़।